हेलो फ्रेंड्स, आपका एक नए वीडियो में स्वागत है। आज हम बात करेंगे हास्य रस के बारे में। हास्य रस किसे कहते हैं, इसका उदाहरण क्या होता है, आज हम इस वीडियो में जानेंगे। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और हमारे एग्जाम में तीन नंबर का पूछा जाता है, तो इसे जानना आपके लिए बेहद ही आवश्यक है। तो फ्रेंड्स, आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करें उससे पहले आपसे एक निवेदन है, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें। तो फ्रेंड्स, आइए बिना टाइम वेस्ट किए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम जानेंगे कि हास्य रस की परिभाषा क्या होती है, यानी हास्य रस किसे कहते हैं। इसकी परिभाषा बहुत सिंपल, जिसे आप लोग आराम से याद कर सकें और अच्छे से समझ सकें। इसकी परिभाषा है, काव्य को पढ़ने, सुनने अथवा देखने से जब हृदय में हास्य नामक अस्थायी भाव जागृत होता है तो वह हास्य रस कहलाता है। यानी कहने का अर्थ यह है कि काव्य को पढ़ने, सुनने अथवा नाटक को देखने से जब हमारे हृदय में हास्य नामक अस्थायी भाव उत्पन्न होता है तो वह हास्य रस कहलाता है। विकृत रूप, आकार, वेश, वाणी और चेष्टाएं इसके विभाव होते हैं। यानी आसान भाषा में हम इसे समझें कि जब कोई काव्य को या किसी नाटक को हम देखते हैं और उस नाटक को देखकर हमारे हृदय में जो हंसी उत्पन्न होती है, यानी हास्य नामक अस्थायी भाव जब जागृत होता है तो वह हास्य रस कहलाता है। अब आइए जानते हैं कि इसका उदाहरण क्या होता है। इसका उदाहरण है कि विंध्य के वासी उदासी तपोव्रतधारी महाबिन नारी दुखारे, गौतम तिय तरि तुलसी सो कथा सुन भे मुनि वृंद सुखारे, होई है शिला सब चंद्रमुखी परसे पद मंजुल कंज तिहारे, कीन्ही भलो रघुनाथ जू करुणा करि कानन को पगुधारे। फ्रेंड्स, बहुत ही आसान है हास्य रस को समझना और याद करना। आशा करता हूँ आपको हास्य रस अच्छे से समझ में आ गया होगा। यदि इसमें कुछ ना समझ में आए या कुछ इसमें डाउट हो तो आप नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। यदि वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।